नमस्कार आप देख रहे हैं पलपल हरेण सरकार ने परदेश की किसानों के हित में एक बड़ा कदम उठाते हुए ट्यूविलों के लिए शुरू की गई बिजली बिल बुजुर्माना माफी योजना की अंतिम्टिती को 31 दिसंबर 2019 से बढ़ा कर 15 फरवरी 2020 कर दिया है बिजली तदा नवी नवी करनिया उर्जा मंतरी रंजीस सिंग ने बताया कि जो किसान किसी कारण वाइश अपने टूबलों के बिजली बिल जमा नहीं करवा पाए वे इस योजना में शामिल होकर बिना जुर्माने के सिर्फ मूल बिल राशी जमा करवा कर बकाएदारों की सूची से निकल सकते हैं उन्होंने बताया कि 31 मार्च 2019 तक के बकाएदार किसान इस योजना का लाब उठा सकते हैं राजे सरकार द्वारा किसानों को रहत देते हुए कनेक्टिड और डिसकनेक्टिड बोगताओं के लिए बिजली बिल जुर्माना माफी योजना स्तंबर 2019 में शुरू की गई थी उन्होंने बताया कि सरकार द्वारा कृशी शेतर को प्रोसहन देते हुए किसानों को सबसेडी डाइस दरों पर बिजली उगलप करवाई जाती है बिजली निगमों द्वारा क्रिशी फीडरों पर प्रति दिन आठ से दस घंटे बिजली आपूर्ति सुनिश्चित की जा रही है बिजली मंतरी ने ये भी बताया कि 31 मार्च 2019 तक उत्तर हर्याना बिजली वितरन निगम के अंतरगत 1,42,000 से अधिक क्रिशी ब्रुकताओं के बिजली बिल लंबित थे जिन में से 49,638 ब्रुकता योजना में शामिल हो चुके हैं इसी तरह दक्षिन हर्याना बिजली वितरन निगम के अंतरगत 1,12,000 से अधिक क्रिशी ब्रुकताओं के बिजली बिल लंबित थे जिन में से 37,982 ब्रुकता योजना में शामिल हो चुके हैं इस परकार अब तक लगबग 34,4 ब्रुकताओं ने बिल सर्चार्ज माफी योजना का लाब उठाया है और कुल बकाया राशी की 35,5 राशी का निटांड किया गया है और जो किसान अब तक इस योजना में शामिल नहीं हुए हैं उनको ध्यान में रखते हुए सरकार ने योजना की अंतिम्तिती बढ़ाने का निर्ना लिया है और जिन किसानों का ट्यूफल कनेक्शन बीते दो सालों में कटा है उनका कनेक्शन बिना जुर्माना के सिर्फ बकाया मूल राशी जमा करवाने वे निगम द्वारा निधारित री कनेक्शन फीज जमा करवाने पर चालू कर दिया जाएगा वहीं दो साल से भी पुराने कटे हुए कनेक्शनों की बकाया मूल राशी जमा करवाने पर किसान नए कनेक्शन के लिए भी अवेदन कर पाएंगे और इसी के साथ देखते रहे हैं पलबल किये विशेश रिपोर्ट पहरे तो सब को नए साल की मुबर्ग माजी आपका डेट मिल रहे हैं सब के लिए बड़ी आसाल हो में जो था पूरे रियाना के लिए एक मेसेज है जो हम सरचार्ज माफ करके पिछले ट्यूवेल के बिल बरवा रहे थे वो हमारा 29 तीस तीस दिसंबर तक का था हमने 15 फरवर जो बहुत डिफांटर थे ऐसे लाडवा सबसे में डिफांटर था आपका समेंड है कनडी है वहां के लोग आए ते मेरे खार में एक अजार आदमी थे आपका मीटिया भी गया वाता और लोगों ने अब यह हमें बरोसा दिया है कि साब हम बिल बरने लगेंगे मैं समझता थर्मल पानीपत का आप मेरे से पूछ रहे थे एक सवाल काफी दिन से बड़ा हॉंटिंग है उसमें मैं गया था जी वहां काफी लोग जो थे वहां एक जिसे हम कहते हैं थोड़ा कि उन्होंने इंडारेक्ली किनेक्शन लिए वे थे उसमें जो नो लोग थे उनमें खिलाब सारी रिपोर्ट लेके मैंने सीम साब को बेज दी थी आज मेरे खिल में वो इस पर बताएंगे नेटने आप वो लेंगे यह है कि पुनिश्मेंट सभी को मिलेगी यह तैह है इसका एक मैसेज है जब आप बड़े ओफिसेज को चेक करेंगे तो नीचे जो है सभी डिस्टिक लेवल पर चाहिए वो किसी डिपार्टमेंट पर है कि कौन ली यह नहीं एक खाली पावर सी कंसर्ण हो दूसरे ओफिसेज हैं वो भी यह देखेंगे कि यह कभी भी हो सकता है तो मैं समझता हूं लाइन लॉस बहुत तेजी से एक दम रुके गा हमारा सब जो इ बिरोक्रेट्स भी हैं सेनियर उपीस हैं उनको भी कोई भी स्वेर इवन मैं भी करूंगा तो मैं भी पकड़ा जाओगा